ओम शांती, आज 16 फरवरी 2024 के साकार मथुर महवाक्ति हैं, आज अव्यक्त मिलन दिवस है, हम सभी अपने अपने स्थानों पर अव्यक्त मुलाकात करेंगे, पुर्व तयारी करेंगे, साइलेंस में रहकर बाबा का आहवान करेंगे, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, हम सब से मलने के लिए आजओ, जितना अंतर मुखी रहेंगे, उतना बाबा की याद रहेगी, और अव्यक्त मिलन से आत्मा शक्त पिशाली बनती है, आज शुक्रिया दिवस भी है, बहुत सुन्दर बात बाबा ने सिखाई, किसी भी परसिती में, बाबा के पास आपके मन और बुद्धी रहें, शक्ति मिलती रहेगी, और आप साक्षी होकर खेल देखते रहेंगे, पर सितिया तो आनी ही है, समंदों में भी टकराव उपर नीचे, धन का उपर नीचे होना, ये सब होना ही है, इन सब में भी बाबा से शक्ति लेकर आगे बढ़ते रहें, साक्षी होकर खेल देखो, उच पदपाना है, तो उसका आधार पढ़ाई है, कभी मत भेद में आकर पढ़ाई नहीं छोड़नी है, जो बच्चे अच्छे रिती पढ़ते हैं, उने ही राज तिलक मिलता है, ये पढ़ाई मनुष्य से देवता बनान चलते फिरते भी आत्म भाई भाई की दृष्टी पक्की करनी है, ताकि विकारी ख्यालात समाप्थ हो जाएं, अब घर चलने की तयारी करनी है, अगर एक ज्यान योग पत पे चलता है, दूसरा धीला है, तो रुक नहीं जाना है, पर गृती में रहते भी एक दो को उमंग देकर आगे बढ़ना है और बढ़ाना है, याद रखना है कि अब वापिस घर जाना है, तो यहां पर कहीं पर भी मोह की रगे नहीं होने चाहिए, यह बाबा सब का बाबा है, बाप भी है, टीचर भी है, सत्गुरु भी है, महमंत्र देते हैं, मन मनावव, मध्याजी भव बाबा सभी का बाबा है, सभी को कहते हैं, इस सतो प्रधान बनने के लिए मुझे याद करो, बाबा ने पूछा, बाबा ही आपको सत्योगी दुनिया के लाइक बनाते हैं, तो अब आप जो दिपावली पर लाइटिंग करते हो, तो वो दिपावली पर होनी चाहिए, या शिव जियन्ती पर होने चाहिए, शिव जियन्ती आपका बहुत बढ़ा त्योहार है, बाबा सबके भंडारे भरपूर करने वाला है, जब दिपावली होते हैं तो लक्ष्मी का आहवान करते हैं, लेकिन लक्ष्मी को भी प्राप्ति कहां से होई, शिव बाबा से होई, तो उन्हें ही याद करना है और ये शिव ज्यंती वो धूम धाम से मनानी है। सुनते हैं बाबा के मदर बूल, बाबनी का मीठे बच्चे, अब अशरीरी होकर घर जाना है। इसलिए जब किसी से बात करते हूँ, तो आत्मा भाई-भाई समझ के बात करो, देही अभिमानी रहने की मेहनत करो। कोश्चन है, भविश्य राज तिलक प्राप्त करने का अधार क्या है? पढ़ाई, हर एक को पढ़ा कर, पढ़कर राज तिलक लेना है। बाब की है पढ़ाने की ड्यूटी, इसमें आश्रवाद की बात नहीं, पूरा निश्चे है, तो श्री मत पे चलो, गफलत नहीं करनी है। अगर मत वेद में आकर पढ़ाई छोड़ी, तो ना पास हो जाएंगे। इसलिए बाब केते मीठे बच्चे, अपने उपर रहम करो। आश्रवाद मांगनी नहीं, पढ़ाई पर ध्यान देना है। भविश्य राज तिलक प्राप्त करने का अधार पढ़ाई है, हर एक को पढ़कर राज तिलक लेना है, बाब की है पढ़ाने की ड्यूटी, इसमें आश्रवाद की बात नहीं, पूरा निश्चे है, तो श्री मत पे चलते चलो, गफलत नहीं करनी है। अगर मत भेद में आकर पढ़ाई छोड़ी, तो ना पास हो जाएंगे। इसने बाबा केते, मीठे बच्चे, अपने उपर रहन करो, आश्रवाद मागनी नहीं, पढ़ाई पर ध्यान देना है। ओम शान्ती, सुप्रीम टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं, बच्चे जानते, परम पिता, पिता भी है, टीचर भी है, ऐसा तुमको पढ़ाते हैं, जो और कोई पढ़ा न सके, तुम कहते हो शुब बाबा हमें पढ़ाते हैं, अब ये बाबा कोई एक का नहीं, मन इसका आत्माओं से बात करते हैं, अब तुम जीव आत्माओं हुँ, बेहत का बाप भी निराकार है, तुम जानते हो इस तन द्वारा वो हमें पढ़ा रहे हैं, और कोई ऐसा नहीं समझेंगे, स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं, तो कहेंगे लौकिक टीचर, लौकिक बच्चों को पढ़ाते हैं, ये है पारलोकिक सुप्रीम टीचर, जो पारलोकिक बच्चों को पढ़ाते हैं, तुम भी परलोक के निवासी हो, मूलवतन के निवासी हो, परमधाम को ये परलोक कहते हैं बाप भी परलोक में रहते हैं बाप कहते हम भी शान्ती धाम के निवासी है तुम भी वहां के निवासी हो हम दोनों एक धाम के रहवासी है तुम अपने को आत्मा समझो मैं परमात्मा हूँ अब तुम यह पार्ट बजा रहे हो पार्ट बजाते बजाते तुम पतित बन गए हो, ये सारा बेहद का मांडवा है, जिसमें खेल होता है, ये सारी सिष्टिक कर्मक्षेत्र है, जिसमें खेल चल रहा है, ये सरब तुम जानते हो, ये बेहद का खेल है, जिसमें दिन और रात होते हैं, सुर्य चांद कितनी बेहद की रोशनी देते, ये ह बेहद की बात, अब तुम्ही ज्ञान भी है, रच्चता आकर, रच्चता और रच्चना क्यादी मध्यंत का परिचे देते हैं, बाबा केते हैं, तुम्ही रच्चना क्यादी मध्यंत का राज सुनाने आया हूं, ये पाठशला है, पढ़ाने वाला अभोगता है, ऐसे कोई ही कहेंगे कि हम अभोगता हैं एमदाबाद में एक सादू ऐसे कहता था रंतु बाद में ठगी पकड़ी गई इस समय ठगी भी बहुत निकल पड़ी है वेशधारी बहुत है इनको तो कोई वेश है नहीं मनुष्य समझते स्रीकृष्ण गीता सुनाई तो आजकल कितना उलज कहें हैं अब इतने सारे स्रीकृष्ण तो होते नहीं यहां तो तुम को श्व बाबा पढ़ाते हैं आत्माओं को सुनाते हैं में बार बार कहां गया अपने को आत्मा समझ भाई-भाई को सुनाओ बुद्धी मेरे बाबा की नॉलेज भाईयों को सुनाते हैं मेल अथ्वा फिमेल दोनों भाई भाई है इससे बाबा करते तुम सब मेरे वर्से के हकदार हो वैसे फिमेल को वर्सा नहीं मिलता क्योंकि उनको ससुर घर जाना है यहां तो है सब आत्माई और शरीरी होकर जाना है घर और शरीरी होकर मोलवतन जाना है अब जो तुम्हें ग्यान रतन मिल अब तुम्हें देहिय अभिमानी बन एक बाप को याद करना है, कुछ तो बेनत चाहिए न, लोकिक गुरु को कितना याद करते हैं, मूर्ती रख देते, अब कहां शिव का चित्र, कहां मनुष्य का चित्र, राद दिन का फरक है, वे गुरु का फोटो पहन लेते, पती हाँ, शिव का पहनेंगे, तो सबको अच्छा लगेगा, क्योंकि वो तो परम पिता है, उनका चित्र होना चाहिए, यह गले का हार बनाने वाला, तुम रुद्र माला का मोती बनेंगे, यह तो सारी दुनिया रुद्र माला भी है, प्रजा पिता ब्रमा की माला भी है, उप को छोटी बिंदी, ऐसे ऐसे बिंदी देते जाओ, तो अनगिनत हो जाएगी, गिंती करते करते ठक जाएंगे, तो देखो आत्मा का जाड़ कितना चोटा है, ब्रम तत्व में, वो थोड़ी जगे में आत्माई रहती हैं, वो फिर यहां आती हैं, पार्ट बजाने के लिए मूल वतन का चित्र है न, तो उसमें सब छोटे-छोटे स्टार दिखाए हैं, थोड़ी सी जगे में सारे विश्व की आत्माई हैं, यहां फिर कितनी लंबी चोड़ी दुनिया हैं, कहां का आरोपलेन में जाते, वहां फिर आरोपलेन आदी की दरकार नहीं, आत्माउं का चोटा सा ज़ाड है, यहां मनिश्यों का कितना बड़ा ज़ाड है, यह सब प्रजा पिता ब्रह्मा की संतान, जिसको कोई एडम, कोई आधी देव कहते हैं, मेल फिमेल तो जरूर हैं, तो मारा हैं परवर्ती मारग, नरवर्ती मारग का खेल होता नहीं, एक हाथ से क्या दोनों पईये चाहिएं. दो है तो आपस में रेज करते हैं. दूसरा पईया साथ नहीं देता तो धीले पड़ जाते हैं. प्रन्तु एक के कारण ठैर नहीं जाना चाहिए. पहले पहले पवित्र परवर्ती मारग था, फिर होता है ओ पवित्र, गिरते ही जाते हैं. तुम्हा इसने बाबनी कहा, यह लिखो, हमने रच्ता, रच्ता के द्वारा, रच्ता और रच्ना की नौलेज का अंत पाया है, वो तो न रच्ता को जानते हैं, न रच्ना को जानते हैं, अगर परम पडा ये चला आता ज्ञान, तो कोई बताए न, सिवाई तुम ब्रह्मा कुमार कु अब बाबा ने इसकार्थ बताया इस समय हम ब्रामन है फिर हम सो देवता बनेंगे नई दुनिया में अब हम पुर्षोतम संगम युग पर है अर्थाक ये पुर्षोतम बनने का संगम युग है ये सब तुम समझा सकते हो रचता और अचना कर्थ हम सो कर्थ ओम अर्थाक मैं आत्मा फरस्ट फिर ये शरीर है आत्मा विनाशी शरीर विनाशी है हम ये शरीर धरनकर पार्ट बज जाती हैं, हमात्मा ये करती हैं, हमात्मा परम पिता के बच्चे हैं, कितना वंडरफुल ज्यान है, ये ज्यान बाप में ही है, इससे बाबा को बुलाते हैं, बाबा है ज्यान सागर, उनकी भेट में पिरें अज्यान के सागर, आधा कलपे ज्यान, आधा कलपे अज्यान, ज् रच्ता द्वारा रच्ना को जानना तो जरूर रच्ता में ही ज्ञान है ना इसने उनको creator कहते हैं मनुष्य समझते creator ने रच्ना रची है बाप समझाते यह अनादी बना बनाया खेल हैं कहते पतित पावन आओ तो रच्ता कैसे कहेंगे रच्ता तब कहें जब प्रले हो फिर रचे बाप तो पतित दुनिया को पावन बनाने आते हैं यह सारे विश्व का जो ज़ाड है उसके आदी मध्यंत को मीठे मीठे बच्चे जानते हैं जैसे माली हर एक बीज और ज़ाड को जानते हैं बीज को देखने से सारा ज़ाड बुद्धी में आ जाता है यह स्रिष्टी का मनुष्य स्रिष्टी का बीज उन्हें कोई नहीं जानते हैं गाते हैं परम पिता परमात्मा स्रिष्टी का बीज रूप है सत चित आनंद स्वरूप है सुक शान्ती पवित्रता का सागर है तुम जानते हूँ सारा ज्यान परम पिता परमात्मा इस शरी तो जरूर यहां आएंगे न, पतितों को पावन प्रेना से कैसे बनाएंगे, तो बावा यहां आकर पावन बनाकर ले जाते हैं, वे बाप तुम्हें पढ़ा रहे हैं, यह पुर्शोतम संगम युग, इस पर तुम भाशन कर सकते हो, कैसे पुरुष्ट तमो प्रधान से स्र आगे चलकर यह ज्यान सुनेंगे, बहुले छोड़ भी देंगे, फिर आएंगे, अगर कोई छोड़ के चले गए, फिर आजाएंगे, क्योंकि गती सदगती की हटी यह एकी है, तुम कह सकते हो, सबका सदगती दाता एक बाप है, उनको शिरी-शिरी कहते हैं, स्रेष्ट त स्रेष्ट है परमपिता, तो वो हमें स्रेष्ट बनाते हैं, परमपिता स्रेष्ट है स्रेष्ट है, हमें भी स्रेष्ट बनाते, स्रेष्ट है सत्यू, भरस्ट है कल्यू, कहते हैं भरस्टाचारी हैं, परन्तो अपने को समझते नहीं, पते दुनिया में एक भी स्रेष्ट शरी शरी जब आए तम आकर शरी बनाईई शरी का टाइटल सक्टियुगादी में देवताओं का था यहां सबको शरी कह देते वास्तों में शरी अक्षर है पवित्रता का दूसे धर्म वाले कोई भी अपने को शरी नहीं कहते शरी पोप कहेंगे क्या यहां तो सबको कहते रहते काहन स्मोती चुगने वाले कां बगुले गंद खाने वाले फरक है ना दिवताई है फूल ये गार्डन आफ अल्ला है सत्योगी दुनिया गार्डन आफ अल्ला बाप तुमें फूल बना रहे हैं बाकि तुम जानते हो फूलों में भी सबसे अच्छा फूल होता है किंग फ्लार इन लक्ष्मी नारेन को नई दुनिया का किंग क्वीन फ्लार कहेंगे सत्योगी दुनिया के ये महराजा महरानी सबसे बड़े पुश्प हैं तुम बच्चों को आंत्रिक खुशी होने चाहिए इसमें बाहर का कुछ नहीं करना ये बतिया दी जलाने का भी अर्थ चाहिए शिव जयनती पर जलानी चाहिए या दिपावली पर दिपावली पर लक्ष्मी का हवान करते हैं उसे पैसे मांगते हैं जबकि भंडारा भरने वाला शिव भोला भंडारी है जानते हो शिव बाबा द्वारा हमारा अकुट खज प्रताना भर जाता है, ये ज्ञान रतन धन है, वहां तुमारे पास अथा धन रहता, नई दुनिया में तुम माला माल हो जाएंगे, सत्यों में धेरों के धेर एरेजवारात है, फिर वो ही होंगे, मनश्य मूझते, ये सब कतम होंगे, फिर कहां से आएगा, खानियां खुद गई, पहाड़ियां तूट गई, फिर कैसे होंगे, बोलो हिस्टी जोगरफी है न, तो जो कुछ था, सिर्फ वो ही रिपीट होगा, हिस्टी रिपीट होती है, जो कुछ था, फिर रिपीट होगा, तुम बच्चे पुर्शार्ट कर रहे हो, स्वर्ग का मालिख बनने का, स उसकी भेट में अब क्या है, जमीन के लिए, पानी के लिए, भाषा के लिए लड़ते हैं, स्वर्ग के रच्चता बाप का जनम मनाया जाता, जरूर स्वर्ग की बादिशा ही दी होगी, अब तुम्हें बाप पढ़ा रहे हैं, तुम्हें शरी के नाम रूप से न्यारा हो अपने को आत्मा समझना है, इस शरी के नाम रूप से न्यारा होकर अपने को आत्मा समझना है, पवित्र बनना है, या तो योगबल से या सजाएं खाकर, फिर पद भी कम हो जाता है, सुडेंट की बुद्धी में रहता है, हम इतना मर्तबा पाते हैं, टीचर ने इतना आपको आप क्या सोगात देंगे, पूछ रहे हैं बाबा, मेरे लिए कौन सी गिफ्ट है, मेरे लिए कौन सी सोगात है, या तो जो कुछ देखते हो, ये रहना नहीं है, ये पुरानी चीची दुनिया है, तब मुझे बुलाते हो, बाबा तुम्हें पतित से पावन बनाते हैं, इस खेल को याद करना चाहिए, मेरे में रचता और रचना की नौलेज है, जो मैं तुम्हें सुनाता हूँ, तुम अब सुनते हो, फिर भूल जाते हो, पांजर वर्ष के बाद फिर चक्र पुरा होगा, तुम्हारा पाट कितना लवली है, तुम सतो प्रधान वा लव पुली बनते हो, फिर तमो प्रधान वी तुम बनते हो, तुम ही बुलाते हो बाबा आओ, और अब मैं आया हूँ, अगर निश्य है, तो श्री मत पे चलो, पक्का निश्य है तो क्या करो, श्री मत पे चलो, गफलत नहीं करनी चाहिए, कई बच्चे मत भेद में आकर पास भी तुम ही होंगे, श्री मत पढ़ने चलेंगे, तो ना पास भी तुम होंगे, बाब तु कहते हैं, अपने पे रहन करो, हर एक को पढ़कर अपने को राज दिलक देना है, बाबा को तो पढ़ाने की ड्यूटी है, इसमें आशिरवाद की बात नहीं, फिर तो सब पर आशिरवाद करने पड़े, ये कृपा आधी भगती मारग में मांगते रहते हैं, यहां वो बात नहीं है, कृपा की आशिरवाद की बात नहीं है, हरोज पढ़ना ही, अपने ऊपर कृपा है, आशिरवाद है, अच्छा, मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रती, मात पु याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, धारणा के लिए सार, परविक्ती में रहते, आपस में रेस करनी है, परंतो अगर किसी कारण से एक पैयान धीला पड़ जाता है, उसके पीछे ठैर नहीं जाना, स्वयम को राज दिलक देने क लाइक बनाना है, शिव जियनती बड़े धूम धाम से मनानी है, क्योंकि शुक्रिया बाबा, जो ज्यान रतन देते हैं, उससे तुम नई दुनिया में माला माल बनेंगे, तुम्हारे सब भंडारे भरपूर हो जाएंगे, परविक्ती में रहते, आपस में रेस करनी है, अ से मनानी है, क्योंकि शिव बाबा जो ज्यान रतन देते हैं, उससे तुम नई दुनिया में माला माल बनेंगे, तुम्हारे सब भंडारे भरपूर हो जाएंगे, वर्दान है, बाप से शक्ति लेकर हर परसिती को हल करने वाले साक्षी द्रिश्टा भव, बाप से शक्ति ल गना है, तो हर प्रकार की हलचल अती में होगी, परिवार में भी खिट-किट होगी, मन में भी अनेक उल्झन आएंगी, धन भी नीचे उपर होगा, लेकिन जो बाप के साथी है, सच्चे है, उनका जवाबदार बाप है, ऐससे समय पर, मन बाप की तरफ हो, तो नरण शक्त से सब पार कर लेंगे ऐसे समय पर मन बाब की तरफ हो तो नरणे शक्ति से सब पार कर लेंगे साक्षी दृष्टा हो जाओ तो बाब की शक्ति से हर परसिती को सहज हल कर लेंगे भूती सुनर वर्दान है आज का अच्छे से बड़े-बड़े क्षरू में दारी पैन लेकर ल करनी है अगर आपका बुद्ध्योग बाबा पर टिक जाता है तो आपको स्परसिती का हल मिल जाता है ऐसे निश्य बुद्धी बनकर बाबा के सामने बैचेंगे साक्षियो कर खेल देखेंगे तो समधान मिल जाएगा आप बच्चे जानते हो अती के बाद अंत होना है हर प् उनका जवाबदार बाप है ऐसे समय पर मन बाप की तरफ हो तो नरणे शक्ती से सब पार कर लेंगे साक्षी द्रश्टा हो जाओ तो बाप की शक्ती से हर परसिती को सहज हल कर लेंगे स्लोगन है सब किनारे छोड़ घर चलने की तयारी करो सब किनारे छोड़ घर चलने की तयारी करो आज हम चलते फिटते याद रखेंगे मैं साक्षी द्रश्टा हूँ बाबा मेरा साथी है मैं भग्यवान आत्मा हूँ जो मुझे भगवान का साथ मिला है संगम युक पर सभी कार्य परमात्म शक्तियों से हो रहे हैं, परमात्म शक्तियां अमिशक्ति शाली बनाती है, हर परसिती का हल देती है, निश्य बुद्धी और सच्चे बच्चों का जिम्मेवार बाबा है, मुझे बेहद खुशी है, मेरा जिम्मेवार बाबा है, निश्य बुद्धी होकर बाबा पर इकादर हो जाएं, महसूस करें, बाबा मुझसे प्यार करते हैं, शक्ति देते हैं, मदद करते हैं, बाबा से शक्ति लेकर मैं सूस करें, मैं सक्षी दश्टा हूँ, संसार के खेल को देखते हुए, मैं स्थित प्रद्ध के हूँ, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया ओम शान्ती, जो भी हम सोचते हैं, वो हर बात पूरी हो जाए, इसके लिए बहुत सहज विधी क्या होगी, उसे जानने के लिए आईए सुनते हैं आज का ज्यानमोती